राजधानी दिल्ली में एक बार फिर पिछले 24 घंटे में करोना के नए मरीजों की एक बड़ी बड़ोतरी दर्ज की गई और एक ही दिन में दिल्ली में करोना के 338 नए के सामने आ गए दिल्ली में अब तक कुरोना के कुल मरीजों का आंकडा 6,000 को पार कर 6,318 तक पहुँच गया है दिल्ली में कुरोना के मामले बढ़ने का सिलसला लगातार जारी है और पिछले 24 घंटे में दिल्ली में कुरोना के 338 नए मामले सामने आये हला कि ये बढ़ोतरी पिछले एक दिन के मुकामले में थोड़ी कम है लेकिन जिस तरीके से दिल्ली में कुरोना के मामलों की संख्या 6,000 को पार कर 6,318 पहुँच गई है उसको देखकर लगता है कि दिल्ली में कौरोना की रफ्तार को रोगना सरकार के लिए मुश्किल हो रहा है कौरोना के बढ़ते मामलों के बीच दिल्ली के लिए कुछ राहत भी नजर आती है दिल्ली में कोरोना के मरीजों का रिकवरी रेट काफी बहतर है कोरोना के करीब 31 फीजदी मरीज दिल्ली में ठीक हो रहे है वही मोत किदर दिल्ली में सिर्फ 1.8 फीजदी है अब तक दिल्ली में 68 लोगों की कोरोना की वज़े से मोत हो चुकी है हाला कि दिल्ली सरकार पर अब कोरोना के आंक्रे छुपाने के घंबीर आरोप भी लग रहे है लेकिन दिल्ली के स्वास्त मंत्री सतिंद्र जैन ने ऐसे लिए कि उसका पॉजितिर रिपोर्ट आने के बारों चुपाने लिए अगर जबसे रिपोर्ट नहीं तब तक नहीं के सकते हैं रिपोर्ट आने की बन को सब्टा पस बताना मुद्रेटिकर्श काना सेंकल को इस अगर कि लिए। दिल्ली में कोरोना जिस रफ्तार के साथ बढ़ रहा है उस रफ्तार को देखकर और चिंतित होना लाज़मी है क्योंकि इस रफ्तार में कहीं न कहीं कम्यूनिटी ट्रांस्मिशन जैसे संकेत देखे जा रहे है दिल्ली सरकार कोरोना के मामलों की जानकारी देने के आरोपों से भले की इंकार करें लेकिन दूसरी तरफ ये भी सच है कि दिल्ली सरकार ने कोरोना की जानकारे देने के अपने तरीकों में कई बार बदलाव किया है। ऐसे में जब सरकार पर कोरोना की जानकारी चुपाने के आरोप लग रहे है तो दिल्ली सरकार के सामने कई सारे सवाल खड़े हो गए है जिनका जवाब सरकार को देना है कुल्दीप शर्मा तोटल न्यूज दिल्ली